नमस्कार, स्वागत है आप सभी का कालचक्र में। मैं हूं विपनेश माथुर और मेरे साथ हैं प्रश्न कुंडली विशेषज्ञ Pandit suresh Pandey जी। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
आपके चारों ओर नेगेटिव एनर्जी है, आपके चारों ओर पितरों का साया है, आपके चारों ओर अंधेरा छाया है, तो सिर्फ दो दिन करें दस उपाय, देखिए काल चक्र।
जी हाँ, आज दर्श अमावस्या है और कल वैशाख अमावस्या है। इन दो दिन में किए गए दस Achuk upay कैसे आपके बिगड़े काम बनाएंगे, कैसे आपको नौकरी कारोबार में तरक्की दिलाएंगे, कैसे आपकी परेशानियों को दूर करेंगे और कैसे आपकी हर मनोकामना को पूरा करेंगे, यही बताएंगे आपको आज Pandit suresh Pandey जी। तो इस सहयोग का लाभ उठाने के लिए तैयार हो जाइए और बने रहिए कालचक्र के साथ। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी सवाल आता है तो आप हमें फोन कर सकते हैं। हमारा नंबर नोट कर लीजिए, नंबर है zero one two zero six six five two four one one. हम चर्चा की शुरुआत करें उससे पहले कालचक्र के जितने भी दर्शक हैं उनके लिए खुशखबरी है। जी हाँ, अगर आप डेली कालचक्र देखते हैं तो आप हमारे लक्की कुंडली विजेता बन सकते हैं। हर हफ्ते हम एक लक्की कुंडली विजेता चुनेंगे और उनकी कुंडली खुद पंडित जी बनाकर उपायों के साथ आपके घर भेजेंगे, आपके एड्रेस पर। इसके लिए आपको रोज कालचक्र देखना है। हफ्ते के अंत में हमें बताइए कि आपने पूरे कालचक्र में हफ्ते भर क्या-क्या देखा, क्या समझा और जो पंडित जी ने उपाय बताए क्या वो आपके लिए कारगर साबित हुए। अपने सुझाव हमें जरूर भेजिएगा। इसके अलावा हमें ईमेल के जरिए अपनी डिटेल्स और सवाल भी भेजिए। जो भी लक्की ईमेल कुंडली विजेता चुना जाएगा, पंडित जी तमाम आपके जीवन की समस्याओं का निदान समाधान करने की पूरी कोशिश करेंगे। आइए अब अपनी चर्चा की हम शुरुआत कर लेते हैं, क्योंकि हम अमावस्या की बात कर रहे हैं। अमावस्या को लेकर कुछ लोगों के मन में डर हमेशा बना रहता है, लेकिन अमावस्या तिथि कई मायनों में खास भी मानी जाती है। अमावस्या पर क्या करना शुभ और पुण्यकारी माना जाता है, आइए सबसे पहले पंडित जी से आपके लिए यही जानने की कोशिश करते हैं। तो पहले तो पंडित जी, अमावस्या को लेकर जितना भी भ्रम है, डर है, वो दूर कीजिए। दूसरा, अमावस्या के दिन क्या कर सकते हैं जो हमारे जीवन में खुशियां लेकर आए, शुभ हो हमारे लिए, पुण्यकारी हो।
देखो विनेश, इस विषय पर तो चर्चा करूंगा ही, लेकिन इसके पहले मैं अपने सभी दर्शकों को बताना चाहता हूं, आज एक ऐसा दुर्लभ मुहूर्त है जो पूरे साल में दो तीन बार मुश्किल से आता है, और अगर आज इस मुहूर्त का हमारे दर्शक लाभ उठा पाएं तो निश्चित रूप से जिंदगी में चमत्कार होगा।
हम्म। हम्म।
वो मुहूर्त क्या है?
जी।
दुर्गा सप्तशती में दिव्य अथर्व शीर्ष में लिखा हुआ है कि भौमा अश्विन्याम महादेवी सन्निधौ जपत्वा महामृत्युम तरत सह महामृत्युम तरत यह एव वेदः इत्युपनिषदः। अगर मंगलवार के दिन अश्विनी नक्षत्र हो तो उस समय अगर दिव्य अथर्व शीर्ष का पाठ किया जाए तो कोई आदमी अगर महामृत्यु के जाल में भी फंसा हुआ है तो वो उससे बाहर निकल आता है। इसलिए जो भी दर्शक इस समय हमारा कार्यक्रम सुन रहे हैं, अगर आपका कोई अपना व्यक्ति, आपके परिवार का सदस्य गंभीर अवस्था में बीमार है, पीड़ित है, तो अभी आप समय मत गंवाइए, तुरंत शुद्ध अवस्था में होकर के एक घी का दिया जलाइए और दुर्गा सप्तशती की किताब अगर आपके पास है तो उसमें जो दिव्य अथर्व शीर्ष है उसका 10 बार पाठ कर डालिए और चमत्कार एक घंटे बाद देखिए। अगर हो सके तो 100 पाठ, 108 पाठ कर डालिए। अगर संभव नहीं है तो कम से कम 10 पाठ कर डालिए। और 10 पाठ करने के बाद एक तांबे के हवन कुंड में आम की लकड़ियां जला करके कपूर से और घी, चीनी, शहद और काला तिल लेकर के नवार्ण मंत्र से ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय बिच्चे स्वाहा ये मंत्र बोलते हुए 108 आहुति हवन कर दीजिए। और बीमार व्यक्ति का इलाज अगर आप कर रहे हैं तो उसके स्वास्थ्य का चमत्कार एक घंटे बाद ही देखिए। ये मुहूर्त ज़्यादा से ज़्यादा साल में 3 बार आता है या 4 बार आता है, बहुत मुश्किल से मिलता है। जो लोग किडनी के रोग में असहाय हो चुके हैं, जिन लोगों को कैंसर का रोग असहाय कर चुका है, जिनको लीवर सिरोसिस की बहुत गंभीर समस्या है, उन सभी लोगों के लिए, जो लोग कोमा में जा चुके हैं, बाहर नहीं आ रहे हैं, उन सभी के लिए अगर आज उपाय किया जाए तो मेरा आजमाया हुआ नुस्खा है कि जरूर चमत्कार होगा, इसमें कोई संशय नहीं है। अब हम बात करेंगे आज के टॉपिक पर। देखिए, आज का जो टॉपिक है काफी दिमाग लगा करके सुनने का है और इससे सनातन धर्म की आपको जानकारी मिलेगी, क्योंकि हमें बड़ा दुख होता है जब लोग मिलते हैं और कहते हैं पंडित जी शुक्ल पक्ष क्या होता है, ये कृष्ण पक्ष क्या होता है, तो बड़ा दुख होता है कि आप हिंदुस्तान में रहते हैं, अपने हिंदी के 12 महीनों के नाम नहीं जानते हैं, आप शुक्ल पक्ष नहीं जानते, आप कृष्ण पक्ष नहीं जानते। तो कितनी विडंबना है कि जहां का वर्ष, जहां के महीने, जहां की तिथियों का, जहां के लोगों को न ज्ञान हो, आज केवल अंग्रेजी तारीख मालूम है, अंग्रेजी के महीने मालूम है। तो ये सब चीज़ें तो अभिभावकों को भी अपने बच्चों को बचपन में ही बताना चाहिए। देखिए, अमावस्या तिथि को लेकर के लोगों में बहुत डर होता है।
कारण जिस तिथि को पूर्ण चंद्रमा उदय होता है उसे तो पूर्णमासी कहते हैं, और ये पूर्णिमा देवताओं का प्रिय होता है। और जिस तिथि में चंद्रमा एकदम गायब हो जाता है उसे अमावस्या कहते हैं। अमावस्या पितरों को प्रिय है। धर्म ग्रंथों में चंद्रमा की सोलह कला को अमावस्या कहा, अमा कहा गया है। अमावस्या तिथि का स्वामी पितृदेव को माना जाता है। अमावस्या सूर्य और चंद्र के मिलन का काल है। जब साढ़े बारह डिग्री सूर्य से पीछे चंद्रमा रहता है तभी से अमावस्या शुरू हो जाती है, और जब तक सूर्य चंद्र की डिग्री एक जैसी नहीं हो जाती तब तक अमावस्या रहती है। ज्यों ही चंद्रमा सूर्य के डिग्री को छोड़कर एक पल भी आगे बढ़ता है त्यों अमावस्या समाप्त होकर के प्रतिपदा शुरू हो जाती है शुक्ल पक्ष की। ठीक है। और अमावस्या का जन्म इसलिए अच्छा नहीं माना जाता है कि सूर्य और चंद्रमा की युति के कारण विष कुंडली में अधम योग बनता है, और अधम योग का फल ये होता है कि ऐसा आदमी अगर सौ प्रतिशत किसी कार्य को करेगा तो उसको सात प्रतिशत से ज्यादा का रिजल्ट नहीं मिलेगा। जिन लोगों का भी जन्म अमा, अमावस्या पर हुआ है उन लोगों के जीवन में संघर्ष बहुत ज्यादा होता है, उनके कार्य के अनुरूप परिणाम नहीं मिलता है। उसका कारण ये अधम योग होता है। स्कंद पुराण में वर्णन है कि योगों में व्यतिपात, नक्षत्रों में श्रवण नक्षत्र और तिथियों में अमावस्या, पूर्णिमा और संक्रांति, ये दान पुण्य के लिए महत्वपूर्ण हैं। अमावस्या तिथि में स्त्री पुरुष दोनों को ब्रह्मचर्य का पालन अवश्य करना चाहिए। जो लोग अमावस्या तिथि पर पितरों की तृप्ति के लिए वेद पाठी ब्राह्मणों को और जरूरतमंद लोगों को भोजन कराते हैं, उनके द्वारा किया गया श्राद्ध अक्षय हो जाता है। जो लोग अमावस्या तिथि में पितरों की शांति के लिए कपिला गाय का दान करते हैं, उनके परिवार का उद्धार होता है। अमावस्या तिथि के दिन भूत, प्रेत, पितर, पिशाच, निशाचर, जीव, जंतु, दैत्य, ये सब ज्यादा सक्रिय हो जाते हैं। और Jyotish शास्त्र में ही नहीं, वेदों में भी चंद्रमा को मन माना गया है। ओम चंद्रमा मनसो जातः चक्षो सूर्यो अजायत श्रोताद्वायुश्च प्राणश्च दगनीरजायत। चंद्रमा मनसो जाता, चंद्रमा मन का कारक है, मन का देवता है और इस जीवन का रहस्य मन है। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। मन एवं मनुष्याणाम कारण बंध मोक्षयो। ये मन ही बंधन का कारण है और ये मन ही मोक्ष का कारण है। इसलिए अमावस्या के दिन चंद्रमा नहीं दिखाई देता। ऐसे में जो लोग ज्यादा इमोशनल हैं, भावुक हैं, उन पर इसका सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ता है, सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ता है। चंद्रमा ना दिखने से अमावस्या तिथि में शरीर और मन में हलचल बढ़ जाती है। जिन लोगों के जन्म कुंडली में चंद्रमा शनि का संबंध है या चंद्रमा के ऊपर राहु केतु की दृष्टि या युति है, ऐसे लोगों के ऊपर जो नकारात्मक सोच ऑब्जर्व करते हैं उन पर निगेटिव एनर्जी का प्रभाव बहुत जल्दी होता है। आज दर्श अमावस्या हो जाएगी 11:40 के बाद। आज दान पुण्य और उपाय करने से पापों से मुक्ति मिल सकती है, संतान सुख मिल सकता है, अच्छी सेहत मिल सकती है, तनाव कम हो सकता है, धन लाभ हो सकता है। तो निश्चित रूप से आज की तिथि महत्वपूर्ण है दान पुण्य करने के लिए, पितरों के लिए। जय मां विंध्यवासिनी।
तो पंडित जी ने दर्श अमावस्या का जिक्र कर दिया है, आगे हम इसी पर बात करने वाले हैं, लेकिन अभी Rashifal की शुरुआत करते हुए सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। कैसी रहेगी आर्थिक स्थिति आपकी, कामकाज, रिश्ते, सेहत, साथ ही क्या है आज का उपाय, शुभ अंक और शुभ रंग आपके लिए जान लेते हैं।
देखिए, मेष राशि में इस समय सूर्य चंद्रमा शुक्र की स्थिति बनी हुई है। धन भाव में बृहस्पति बैठा हुआ है। अब शुक्र का धनेश का लग्न में होना इस बात का संकेत है कि अगर आप कहीं पैसा लगा रहे हैं तो उससे भी आपको लाभ मिलेगा और संतान के द्वारा भी आपकी आर्थिक स्थिति में परिवर्तन होगा। आज आप समय पर अपने काम पूरे कर लेंगे। पद और सम्मान, ये दोनों चीजें आपको उन्नति के रास्ते पर ले जाएंगी। घर में सुख शांति रहेगी। अपनों को सम्मान देने की कोशिश करिए। पुराने रोगों से आराम मिलेगा। अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को, अपनी जिम्मेदारियों को हल्के में ना लीजिए। चांदी का कोई भी सामान अपने पास रखिए। शुभ अंक आपके लिए 5 है, शुभ रंग आपके लिए हरा है। जय मां विंध्यवासिनी।
आइए अब बात कर लेते हैं जल्दी से वृषभ राशि की। कैसी रहेगी आर्थिक स्थिति आपकी, कामकाज, रिश्ते, सेहत और साथ ही क्या है आज का उपाय, शुभ अंक और शुभ रंग जानते हैं।
वृषभ राशि में बृहस्पति की स्थिति है और वृषभ राशि से धन भाव का स्वामी बुध अपने आय भाव में बैठा हुआ है। आज आप सेविंग्स कर पाएंगे, बचत कर पाएंगे और पुराने इन्वेस्टमेंट से, पुराने निवेश से आपको लाभ मिलने की भी संभावना बनी हुई है। सुनहरे अवसर मिलेंगे, आपके काम की तारीफ होगी, अपनों का साथ मिलेगा, आत्मविश्वास बढ़ा रहेगा और सेहत का साथ मिलेगा। ज्यादा भाग दौड़ हर चीज से दूर कर सकती है। छोटी कन्याओं को खीर खिलाएं। शुभ अंक आपके लिए चार है, शुभ रंग आपके लिए जामुनी है। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए अपनी चर्चा को और आगे बढ़ाते हुए बात करते हैं दर्श अमावस्या की। साथ ही दर्श अमावस्या पर कैसे स्नान, दान, अर्घ्य और उपाय करने से पूरी होगी आपकी मनोकामना, आइए जानते हैं। पंडित जी, अब दर्श अमावस्या का महत्व बताइए।
देखिए, आज दर्श अमावस्या है। ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर दर्श अमावस्या शुरू हो जाएगी। वैशाख मास की अमावस्या है। दर्श अमावस्या पर चंद्रमा की पूजा जरूर करनी चाहिए। दर्श और वैशाख अमावस्या पर पानी में गंगा जल डाल करके हर हर गंगे कहते हुए स्नान करना चाहिए। अगर घर में गंगा जल नहीं है तो पानी में काले तिल डालकर स्नान किया जा सकता है। नहाते समय जल में अपने दाहिने हाथ की तर्जनी उंगली से एक त्रिकोण बनाएं पानी में, बाल्टी के पानी में। इससे धन की कमी दूर होती है। पितरों के नाम से किसी भूखे व्यक्ति को भोजन कराएं। जल में काले तिल मिलाकर सूर्य को अर्घ दें। अमावस्या तिथि में प्रदोष काल में दीप दान करें, पितरों की कृपा प्राप्त होगी। पीपल के पेड़ के नीचे दिया जलाने का आज बहुत महत्व है। घर के आसपास पीपल नहीं है तो तुलसी के पौधे के पास भी जला सकते हैं। दर्श अमावस्या पर गाय को गुड़ चीनी खिलाना चाहिए। अमावस्या पर गाय को दालें, अनाज और रोटी खिलाना चाहिए। <coughs> अमावस्या तिथि में जरूरतमंद लोगों को अन्न, कपड़ा, चादर और धन का दान करना चाहिए। दर्श अमावस्या पर पितरों के निमित्त अन्न, तिल, जौ और अष्टगंध का दान करना चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब बारी है मिथुन राशि की, कैसा रहेगा पूरा दिन आपका आज का, जानते हैं।
देखिए, मिथुन राशि के जातकों को बताना चाहूंगा कि आपका ग्रह गोचर ये है कि आपके भाग्य स्थान में शनि, आजीविका के स्थान में मंगल, राहु, बुध और आमदनी के स्थान में सूर्य, शुक्र और चंद्रमा। लेकिन बृहस्पति आपके व्यय भाव में है, इसलिए खर्च बढ़ेगा।
मिथुन राशि के कुछ जातकों को आज उधार भी लेना पड़ सकता है। आज का दिन आपके लिए चुनौतियों से भरा हुआ है। काम पूरा करने में दिक्कत आएगी। रिश्तों में कड़वाहट या मनमुटाव के योग बनेंगे। समय ठीक नहीं है, तनाव बढ़ सकता है। भावनाओं पर काबू रखें। किसी मंदिर में दान पुण्य करें। शुभ अंक आपके लिए तीन है, शुभ रंग आपके लिए केसरिया है। जय मां विंध्यवासिनी।
और एक बार फिर से अपने दर्शकों को बता देते हैं, खुशखबरी है आपके लिए। अगर आप डेली कालचक्र देखते हैं तो आप बन सकते हैं हमारे लक्की कुंडली विजेता। हर हफ्ते हम एक लकी कुंडली विजेता चुनेंगे और उनकी कुंडली खुद पंडित जी बनाकर उपायों के साथ आपके एड्रेस पर भेजेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, रोज आपको कालचक्र ध्यान से देखना है और हफ्ते के अंत में हमें आप बताइएगा जरूर कि आपने कालचक्र में क्या-क्या देखा और साथ ही अपने सुझाव भी भेजिए। इसके अलावा हमें आप ईमेल भी कर सकते हैं, ईमेल के जरिए अपनी डिटेल्स और सवाल भेज सकते हैं। तो चलिए अब रुख कर लेते हैं राशियों का, जो आगे की हमारी राशि है और इस क्रम में अब कर्क राशि की हम बात कर रहे हैं। कैसा रहेगा कर्क राशि वाले जातकों का पूरा दिन आपका, जानते हैं।
देखिए, जब चंद्रमा पूर्ण रूपेण अस्त तो कर्क राशि वाले क्यों नहीं पस्त? तो धन हानि का योग कर्क राशि के जातकों के लिए बना हुआ है। कोई कीमती सामान आपका खो सकता है। काम का बोझ आपके ऊपर बढ़ेगा। आसपास के लोग आपको परेशान करने की कोशिश करेंगे। अपनों से रिश्ते सुधारने के लिए आपको ही पहल करनी होगी। मां की सेहत का ध्यान रखना होगा। समय बर्बाद बिल्कुल ना करिए। सात्विक भोजन करिए। शराब मांसाहार से बिल्कुल दूर रहिए। शुभ अंक आपके लिए छह है, शुभ रंग आपके लिए पीला है। जय मां विंध्यवासिनी।
वक्त ब्रेक का है, लेकिन पंडित जी एक दर्शकों का सवाल आया है। उनका मानना यह है कि अमावस्या की जो आप जिक्र कर रहे हैं कि पितरों की शांति के लिए अमावस्या अच्छी रहती है, तो उस दिन क्या करना चाहिए खास तौर पर?
देखो, ऐसा है, पितरों के, हाँ, पितरों की शांति के लिए,
शांति के लिए, ग्रह शांति के लिए, माफ कीजिएगा, पितरों की शांति के लिए।
हाँ, पितरों की शांति के लिए त्रिपिंडी श्राद्ध करना, नारायण बलि करना, पितरों के लिए पिंडदान करना, पितरों के नाम पर अन्न, वस्त्र, ये सब वस्तुएं जरूरतमंदों में दान करना, ठीक है, ब्राह्मणों को भोजन कराना, गाय को भोजन कराना, गाय की सेवा करना, पीपल के पेड़ की पूजा करना, विष्णु सहस्त्र नामावली का पाठ करना पितरों के लिए, पितरों के उद्धार के लिए, ये सब कार्य जो है निश्चित रूप से पितरों को अच्छी गति देते हैं और पितरों का, पितरों की आत्मा ऊर्ध्वगति को प्राप्त होती है।
हम्म। हम्म।
पितरों की जो आत्मा है वो मुक्त, मुक्ति को प्राप्त होती है और किसी अशुभ योनि में है तो उसका कल्याण होता है, उस जीव का उद्धार होता है।
जी।
तो इसलिए हमारे यहाँ अमावस्या के दिन सुबह अगर अमावस्या सुबह से ही है तो 12 बजे तक आप धार्मिक कार्य भी कर सकते हैं, दान पुण्य भी कर सकते हैं, लेकिन 12 बजे के बाद सिर्फ और सिर्फ पितर कार्य ही होते हैं। पितर कार्य के अलावा अमावस्या पर दूसरा कार्य नहीं होता है।
जी।
और वैसे भी किसी भी तिथि में दोपहर के बाद देव पूजन नहीं, पितृकार्य ही होता है। ये बात सभी को दिमाग में समझ लेना चाहिए। जो लोग दिन में 12 बजे के बाद पूजा शुरू करते हैं, सुबह पूजा नहीं शुरू कर पाते हैं, उनकी पूजा नहीं लगती है, ये मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ। अगर आप सुबह पूजा नहीं करते, आपका कोई रूटीन नहीं है, आप दिन में 12 बजे 1 बजे उठ करके पूजा कर रहे हैं, तो आपके पूजा का कोई मतलब नहीं है। आप अपने मन को समझाने के लिए पूजा कर लीजिए, ये अलग बात है, लेकिन इस पूजा का कोई महत्व भी होगा ऐसा कुछ नहीं है, कोई महत्व नहीं होगा। पूजा करने के लिए सबसे सर्वोत्तम सनातन धर्म में ब्रह्म मुहूर्त माना गया है, सुबह 4 बजे से सूर्योदय तक। अगर इसमें आप नहीं कर पाते हैं कोई बात नहीं, लेकिन सूर्योदय के पहले शुरू हो जाइए और 8 बजे तक, 8:30 बजे तक अपनी पूजा को समाप्त कर लीजिए। और हर सनातन धर्मी को चाहिए कि वो सूर्य को अर्घ दे, चाहे उसकी कोई भी राशि हो और चाहे वो किसी भी नक्षत्र में पैदा हुआ हो। सूर्य सभी के आदि देवता हैं।
जी।
सूर्य सभी को बिना भेदभाव के अपनी किरणें, अपनी रोशनी, अपना प्रकाश देते हैं। सूर्य बिना भेदभाव के हमारा अंधेरा दूर करते हैं। इसलिए सनातन धर्म का प्रमुख जो है वो मतलब कि सूर्य देवता है और ये प्रत्यक्ष देवता हैं। इसलिए हर सनातन धर्मी को, स्त्री हो पुरुष हो व थर्ड जेंडर हो, कोई भी हो, जो लोग सूर्य की उपासना करते हैं उनके चेहरे का तेज, उनके आत्मविश्वास में कभी कमी नहीं आती है। उनका मुखमंडल हर समय आभायुक्त होता है। सूर्य की उपासना करने से ही ऋषि मुनि अपना झंडा आकाश तक फहराते थे और ऐसा कोई नहीं इस देश का तपस्वी हुआ जिसने सूर्य को अर्घ न दिया हो और गायत्री की साधना न की हो, संध्या वंदन न किया हो और वो सिद्ध हो गया हो।
हम्म।
कभी नहीं। आप चाहे जिस देवी देवता की उपासना करें, लेकिन प्रातःकाल सूर्य को अर्घ देना, गायत्री का जप करना, गायत्री के लिए हवन करना, ये सभी लोगों के लिए अनिवार्य है।
तो 12 बजे से पहले अगर कोई अर्ली मॉर्निंग नहीं भी कर पाता है सूर्य नमस्कार, तो 12 बजे से पहले करना सही है?
12 बजे से पहले हो तो सकता है, लेकिन उसके लिए एक प्रायश्चित अर्घ देना पड़ता है। जैसे सूर्य को एक लोटे का जल अगर 3 बार में दिया जाए तो इसको सूर्य का अर्घ कहते हैं।
हम्म।
लेकिन जब जैसे सूर्योदय के बाद 1 घंटे के बाद 8 बजे से आप अर्घ दे रहे हैं, 9 बजे दे रहे हैं, 10 बजे दे रहे हैं अर्घ, तो आपको 4 बार अर्घ देना होगा। एक बार बिना मंत्र बोले अर्घ देना होगा और 3 बार ये कहना होगा ओम ब्रह्म स्वरूपिणे सूर्य नारायणाय नमः। 3 बार उस लोटे का जल आपको गिराना होगा।
और ओम सूर्याय नमः बोलने से?
देखिए ऐसा है, आ, अपने मन से कल्पना करके आप कुछ बोल दीजिए, लेकिन हमारे यहाँ शास्त्र के ही मत का जो है विशेष महत्व कहा गया है। भगवान कृष्ण से अर्जुन ने पूछा है कि अगर कोई आपका बहुत बड़ा भक्त है और बड़े प्रेम से आपकी पूजा करता है, बड़े मतलब कि निष्ठा से करता है, लेकिन वो शास्त्र सम्मत विधा से नहीं करता है, शास्त्र के नियमों के अनुसार नहीं करता है, जो शास्त्र सम्मत विधा है उससे उसके अनुरूप नहीं करता है, बल्कि वो अपनी मर्जी से करता है, तो ऐसे के लिए आप क्या कहेंगे?
हम्म। हम्म।
भगवान कहते हैं ये पूजा तामसी पूजा है, क्योंकि जब हम शास्त्र का उल्लंघन करते हैं तो कहीं ना कहीं जो है कर्मकांड देखो दुधारी तलवार है, ये अगर सीधा चलती है तो लक्ष्य को पार करती है, उल्टा चलती है तो अपने को ही भेदती है। इसलिए शास्त्र मर्यादाओं का ध्यान करके ही अनुसरण करना चाहिए। शास्त्रों में बात लिखी हुई है ओम ब्रह्म स्वरूपिणे सूर्य नारायणाय नमः, लेकिन कुछ लोग ओम सूर्याय नमः भी करके दे देते हैं, कुछ लोग ओम घृणी सूर्याय नमः करके दे देते हैं, कुछ लोग गायत्री मंत्र बोल करके दे देते हैं। ये तो देखो अपनी अपनी बात है, लेकिन जो शास्त्र की बात है हम वो अगर ऑथेंटिक बात कहेंगे तो वो यही बात कहना है कि ओम ब्रह्म स्वरूपिणे सूर्य नारायणाय नमः, ये मतलब कि जो है शास्त्र सम्मत बात है, ठीक है ना।
जी।
इसी तरह से जैसे गायत्री की व्याहृतियां हैं, ओम भू ओम भुव ओम स्वः ओम मह ओम जन ओम तपः ओम सत्यम, ये देखो सात व्याहृतियां हैं और शरीर के सात चक्र हैं, सातों चक्रों को एक्टिवेट करती हैं ये व्याहृतियां।
हम्म।
जब मनुष्य प्राणायाम करता है और तीन बार नाभि पर विष्णु का ध्यान करता है, तीन बार हृदय पर ब्रह्मा का ध्यान करता है, तीन बार मस्तक पर भगवान शिव का ध्यान करता है और इस मंत्र की एक ही श्वास में नौ आवृत्तियां करता है।
जी।
ओम भू ओम भुव ओम स्वः ओम मह ओम जन ओम तपः ओम सत्यम ओम तत्सत्युर्वर्ण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् ओम आपो ज्योतिरसो मृतम ब्रह्म भूर्भुवः स्वरोम।
हम्म।
एक ही श्वास में नौ आवृत्तियां जब इस मंत्र की होती है तो उसको कहते हैं नाड़ी शोधन प्राणायाम। और इस प्राणायाम के चार परिणाम होते हैं, ध्वस्ती, प्राप्ति, संबित और प्रसाद।
हम्म।
शरीर निरोग हो जाता है, आजीविका के लिए बहुत श्रम नहीं करना पड़ता है, परिस्थितियों का ज्ञान स्वतः होने लगता है और मन के अनुकूल प्रकृति कार्य करने लगती है।
हम्म।
इस इस प्राणायाम का ये महत्व है।
जी।
तो इसलिए शास्त्र मर्यादा का ध्यान तो करना चाहिए, किंचित भी शास्त्र मर्यादा का ध्यान, हाँ कलयुग है, कलिमल ग्रसे धर्म सब लुप्त भय सदग्रंथ, दंभिन निजमति कर पिकल प्रकट किए बहुपंथ। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि कलिकाल ने ऐसा मतलब कि कलिमल ग्रसे धर्म सब, ऐसा धर्म पर ग्रहण लगा दिया है कि लुप्त भय सदग्रंथ, सदग्रंथ जो है वो गायब हो गए हैं और पाखंडियों ने अपना अपना विचार प्रतिपादित करके और नए नए रास्तों का जो है सृजन कर दिया है।
हम्म।
जी जी।
समझ रहे हैं? तो बस यही कहना चाहता हूं। जय मां विंध्यवासिनी।
आज और कल दोनों दिन अमावस्या है, ऐसे में कालचक्र में पंडित जी आपको वो 10 Achuk upay बता रहे हैं जिन्हें करके आप अपनी हर मनोकामना पूरा कर सकते हैं। अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए बात करते हैं, इन दो दिनों में आपको क्या-क्या नहीं करना चाहिए, आइए जान लेते हैं। पंडित जी, ये भी बहुत जरूरी है कि हमें ये ध्यान रहे कि हमें मतलब ये जो स्पेशल दिन आते हैं, आप दो दिन अमावस्या की बात कर रहे हैं, क्या नहीं करना है भूल कर भी।
देखो, अमावस्या के दिन पहला काम करना है कि किसी दूसरे का अन्न खाने से पुण्य ह्रास होता है। लेकिन जो लोग ब्राह्मण हैं, जो लोग नित्य संध्या गायत्री का पाठ करते हैं, जो लोग नित्य संध्या वंदन करते हैं, जो लोग पूजा पाठ करते हैं, जो लोग शुचिता पवित्रता से रहते हैं, अगर उन्हें कोई बहुत ही श्रद्धा के साथ भोजन कराना चाहता है तो उन्हें भोजन कर लेना चाहिए। इसलिए भोजन कर लेना चाहिए कि उनके पितरों को उत्तम गति मिल जाएगी। हाँ, ब्राह्मण देव का थोड़ा पुण्य जरूर ह्रास होगा, लेकिन चूंकि वो भजन करते हैं इसलिए उनका पुण्य फिर ठीक हो जाएगा। अब देखो, इसके बारे में मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि ब्राह्मण हो या साधु संत हो, दोनों गृहस्थ के अन्न से ही पलते हैं। किससे पलते हैं? गृहस्थ की रोटी से। और गृहस्थ की रोटी क्या होती है, इसके बारे में कहा गया है, गृहस्थ की रोटी के बड़े बड़े दांत, गृहस्थ की रोटी के बड़े बड़े दांत, कर लो भजन नहीं फोड़ देंगे आंत। गृहस्थ की रोटी के बड़े बड़े दांत, कर लो भजन नहीं फोड़ देंगे आंत। मतलब गृहस्थ की जो रोटी होती है उसके दांत बड़े बड़े होते हैं। अगर आप भजन नहीं करते हैं, अगर आप जप तप नहीं करते हैं और केवल गृहस्थ की रोटी खा रहे हैं, तो आपकी आंत को वो फाड़ डालेंगे दांत। ये बात पक्की बात समझ लीजिए। अगर आप पूजा पाठ, धर्म कर्म, सायं संध्या, प्रातः संध्या नहीं करते हैं, तब आपको दूसरे का अन्न खाने से बिल्कुल बचना चाहिए। बिल्कुल दूसरे का अन्न नहीं खाना चाहिए। बिल्कुल दूसरे से दान पुण्य नहीं लेना चाहिए। और दूसरी बात, स्त्री हो या पुरुष, अमावस्या तिथि पर हर स्थिति में ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। अमावस्या तिथि में धारण किया हुआ गर्भ या तो आर्टिज्म का शिकार होगा वो बच्चा, और या तो विकलांग होगा।
या तो शारीरिक रूप से विकलांग होगा या तो आर्टिज्म का शिकार होगा। आप स्कूटी खरीदने के लिए पंडित जी से मुहूर्त पूछते हैं, नंबर कौन सा होना चाहिए ये पूछते हैं, तो संतान प्राप्ति के लिए मुहूर्त क्यों नहीं पूछते हैं कि कब किस मुहूर्त में गर्भधारण करना चाहिए? यह तो बहुत बड़ा यज्ञ है ना, सृष्टि का यज्ञ है, इसके लिए तो जरूर मुहूर्त पूछना चाहिए। हमारे यहां 16 संस्कार हैं जिसमें गर्भाधान सबसे पहला संस्कार है। इसके लिए तो मुहूर्त जरूर पूछना चाहिए, सुयोग्य व्यक्ति से पूछना चाहिए। तो इसलिए स्त्री पुरुष दोनों को सनातन धर्म में निर्देश किया गया है कि आप अमावस्या तिथि पर बिल्कुल ब्रह्मचर्य का पालन करेंगे। और अमावस्या तिथि पर चूंकि चंद्रमा की दशा बहुत ही कमजोर होती है, इसलिए मन व्याकुल और बेचैन होता है, इसलिए अपने क्रोध पर भी नियंत्रण रखना चाहिए। क्रोध आए तो आपको जिस भगवान में प्रीति है, सिया राम सिया राम, राधा राधा, कृष्ण कृष्ण, शिव शिव, दुर्गा दुर्गा, जो भी भगवान आपको प्रिय लगते हैं उनका जोर जोर से दो चार बार नाम आप उच्चारण कीजिए, निश्चित रूप से आपका क्रोध समाप्त हो जाएगा। अमावस्या तिथि पर मांस, मदिरा या किसी भी प्रकार के तामसी वस्तु का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि दुर्भाग्य आपका पीछा छोड़ दे तो अमावस्या के दिन आप साधु संतों से भी ज्यादा पवित्रता के साथ जीवन जीने का प्रयास करें। अमावस्या के दिन वातावरण में तमोगुण की प्रबलता रहती है, इससे वातावरण में अनिष्ट शक्तियों का संचार बाकी दिनों की तुलना में ज्यादा होता है। ऐसे में अमावस्या को तेल भी खरीद कर नहीं लाना चाहिए। अमावस्या तिथि पर दोपहर और सायंकाल और रात के समय बाल नहीं कटवाने चाहिए। अमावस्या तिथि पर तुलसी का पत्ता या बेल पत्र भी नहीं तोड़ना चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।
और आइए अब सिंह राशि की बात कर लेते हैं, कैसा रहेगा पूरा दिन आपका जानते हैं।
देखिए, सिंह राशि के जातकों को बताना चाहूंगा कि आपका राशि स्वामी सूर्य इस समय 22 अंश बावन कला पर अपनी उच्च राशि मेष राशि में गोचर कर रहा है। देखिए, ऐसा है, धन लाभ का योग तो बना हुआ है और तरक्की भी मिलती हुई मुझे दिखाई दे रही है, लेकिन इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं होता है कि आप ओवर कॉन्फिडेंस में हो जाएं। अगर आप ओवर कॉन्फिडेंस में होंगे तो आपके राशि में अधम योग भी बना हुआ है, मुंह के बगल गिरेंगे, ये बात भी ध्यान दे दीजिए।
हाँ, लक्ष्य को प्राप्त कर पाएंगे आप अगर थोड़ा सा संयम से चलेंगे। परिवार और रिश्तों में आपके सुख शांति रहेगी और आज हर तरह से आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। अपने आंख और कान अर्थात अपनी चेतना को पूर्ण रूपेण जागृत रखिए। ओवर कॉन्फिडेंस में आकर के कोई कार्य मत करिए। किसी भूखे व्यक्ति को आज भोजन कराना चाहिए। शुभ अंक आपके लिए चार है, शुभ रंग आपके लिए गुलाबी है। जय मां विंध्यवासिनी।
चर्चा को आगे बढ़ाते हुए बात करते हैं उन लोगों की जिनका जन्म अमावस्या तिथि में हुआ है। ऐसे लोगों का नेचर और फ्यूचर कैसा होता है, आइए जान लेते हैं। पंडित जी, अभी आप जिक्र कर रहे थे, अब जो लोग पैदा हो गए हैं आगे से अभी कालचक्र जो देख रहे हैं वो इस बात का ध्यान रखेंगे, लेकिन जो अमावस्या के दिन पैदा हुए हैं उनका नेचर फ्यूचर कैसा होता है?
देखो, ऐसा है, ऋषि पराशर के अनुसार अमावस्या को जिस भी व्यक्ति का जन्म हुआ है उसके जीवन में परेशानियां ज्यादा होती हैं, क्योंकि अमावस्या तिथि पर सूर्य चंद्रमा के 12 डिग्री के अंतर पर अधम योग बन जाता है। इसको कहते हैं अधम योग। <clears throat> अधम योग में पैदा हुआ बच्चा पूरे जिंदगी व्याकुल, अस्थिर और आत्मबल से कमजोर और आलसी होता है। इस तिथि में जन्मे बच्चे को स्त्री, संतान, कुल या धन से जुड़ी हानि हो सकती है। लेकिन अगर अमावस्या तिथि पर शुभ नक्षत्र हो तो इसका दोष काफी हद तक कम हो सकता है। या सूर्य और चंद्रमा को शुभग्रह देखते हों, जैसे बृहस्पति और शुक्र देखते हों, तो कुछ चीजें ठीक हो सकती हैं। अमावस्या तिथि में जब अनुराधा नक्षत्र का तृतीय या चतुर्थ चरण हो तो सर्प शीर्ष कहलाता है। सर्प शीर्ष में बच्चे का जन्म दोषपूर्ण माना जाता है। अमावस्या तिथि में जन्मे बच्चे को हमेशा सफेद रंग का रुमाल देना चाहिए। कोशिश करें कि ऐसा बच्चा हल्के रंग के कपड़े पहने या सफेद रंग का ज्यादा इस्तेमाल करे। अमावस्या तिथि पर जन्मे बच्चे के हाथ से पंछियों को चावल या ज्वार डलवाना चाहिए। ऐसे बच्चे के गले में चांदी के गोल लाकेट में चंद्रमा बनवा करके धारण करवाना चाहिए, क्योंकि अमावस्या तिथि का जन्म Jyotish की दृष्टि में अच्छा नहीं माना जाता। Jyotish शास्त्र की दृष्टि में जबकि दिवाली के दिन भी अमावस्या बड़ी शुभ तिथि होती है, लेकिन मैं दावे के साथ कहता हूं दिवाली पर भी जन्म लेने वाले लोगों को बहुत संघर्षों का सामना करना पड़ता है। पूरे जीवन युद्ध करना पड़ता है गरीबी से और परेशानियों से, पूरे जीवन युद्ध करना पड़ता है। जबकि दिवाली कितनी अच्छी है। अगर दिवाली के दिन किसी के यहाँ बिटिया पैदा हो जाए तो लोग कहते हैं अरे आपके यहाँ तो साक्षात लक्ष्मी आ गई, बेटा पैदा हो जाए तो साक्षात कुबेर आ गए। लेकिन सही बात है कि अमावस्या तिथि पर, और अमावस्या तिथि पर तभी बच्चे पैदा होते हैं जब अमावस्या तिथि पर गर्भाधान किया जाता है। नौ महीने पर बच्चे पैदा होते हैं चार राशियों के, नौ महीने एक दिन पर पैदा होते हैं शेष चार राशियों के, और नौ महीने सत्ताईस दिन पर पैदा होते हैं शेष चार राशियों के। ऐसे बच्चे पैदा होते हैं और उनकी जब आधान कुंडली बनाई जाती है, गर्भाधान कुंडली बनाई जाती है, तो वही तिथि और वही नक्षत्र होता है जिस तिथि और जिस नक्षत्र में बच्चा पैदा हुआ रहता है। ये बात बड़ी पक्की है और Jyotish के गूढ़ ज्ञान रखने वालों को ही ये बात का ज्ञान होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए आगे बढ़ते हैं, कन्या राशि की बात कर लेते हैं। कैसी रहेगी आर्थिक स्थिति आपकी, कामकाज, रिश्ते, सेहत, साथ ही क्या है आज का उपाय, शुभ अंक और शुभ रंग आपके लिए जानते हैं।
देखिए, कन्या राशि के जातकों को बताना चाहूंगा, बुध, मंगल, राहु ये तीनों आपके सप्तम भाव में हैं और आपके भाग्य स्थान में बृहस्पति है। बृहस्पति की पूरी दृष्टि आपके राशि पर है। आप चाहें तो कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। आपके काम की तारीफ होगी। पद और वेतन बढ़ने का भी योग बना हुआ है। परिवार को लेकर कुछ महत्वपूर्ण फैसले भी आप ले सकते हैं। मानसिक और शारीरिक रूप से आप स्वस्थ रहेंगे। धैर्य से काम करें, जल्दबाजी नुकसान करा सकती है। पंछियों को दाना डालें। शुभ अंक आपके लिए एक है, शुभ रंग आपके लिए पीला है। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब बारी है तुला राशि की, कैसा रहेगा पूरा दिन आपका जान लेते हैं।
देखिए, तुला राशि के जातकों को बताना चाहूंगा कि आपके राशि पर सूर्य, शुक्र, चंद्रमा ये तीन ग्रहों की संपूर्ण दृष्टि बनी हुई है और आपके पंचम भाव में शनिदेव विराजमान है। भाई, आपके व्यय भाव में केतु है, ये मत भूलिएगा, इसलिए खर्च बढ़ेगा और आप सेविंग्स नहीं कर पाएंगे, बचत नहीं कर पाएंगे। काम से जुड़ी आपको यात्रा करनी पड़ेगी और काम पूरा करने में तकलीफ भी होगी। मैं एक चीज आपसे कहना चाहता हूं, जरूरत से ज्यादा भावुकता मत दिखाइए, वरना अपने लोग आपका फायदा उठाएंगे। मुंह या दांत में तकलीफ हो सकती है। जल्दबाजी में लिया कोई बड़ा फैसला आपको संकट में डाल सकता है। कुत्ते को दूध रोटी खिलाएं। शुभ अंक आपके लिए आठ है, शुभ रंग आपके लिए नीला है। जय मां विंध्यवासिनी।
अमावस्या तिथि पर पूजा पाठ की हम बात करेंगे पंडित जी, लेकिन एक सवाल ये भी है कि अमावस्या के दिन शनि, राहु, केतु की शांति के लिए हम क्या कर सकते हैं?
हाँ, अगर शनिवार का दिन है तो कर सकते हैं, अगर अमावस्या है और शनिवार का दिन है तो आप कर सकते हैं, लेकिन अगर शनिवार का दिन नहीं है तो उनकी शांति के लिए मंत्रों का जप आप नहीं करवा सकते। देखिए, सीधी सीधी बात है कि शनि, राहु, केतु इन तीनों ग्रहों के लिए जप जो होता है वो शनिवार को ही होता है। और विपने से एक बात ध्यान रखना चाहिए कि शनि, राहु, केतु का जप कभी अपने घर में नहीं करवाना चाहिए। ये जप हर समय धर्मस्थान में ही करवाना चाहिए, खास करके किसी शिवालय में, शिवालय के सानिध्य में, और या हनुमान मंदिर में, हनुमान मंदिर के धर्मशाला में, हनुमान मंदिर के परिसर में, या किसी सिद्ध स्थान में या किसी सिद्धपीठ में करवाना चाहिए।
ओके। हम्म। हम्म।
अपने घर में शनि, राहु, केतु का आवाहन नहीं करवाना चाहिए और शनि, राहु, केतु की पूजा भी नहीं करवानी चाहिए। हाँ, शनि, राहु, केतु के व्यक्तिगत मंत्र अगर आप अपने घर में जप कर सकते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन उनके लिए जो आवाहन की चौकी बनती है, उनके लिए जो आवाहन होता है, उनके लिए जो मतलब कि प्रतिष्ठा होती है, वो सब चीज़ें मतलब कि घर के अंदर नहीं होनी चाहिए।
जी।
इन बातों का ध्यान रखना चाहिए।
ठीक।
जी।
तो अब आगे का सवाल, अमावस्या तिथि पर कैसे पूजा पाठ, क्या दान करें और कैसे उपाय करने से मिलेगा आपको कई गुना पुण्य। अब पंडित जी से आपके लिए ये जानते हैं। पंडित जी, पूजा पाठ, दान, पुण्य, इसका विशेष महत्व है, कैसे करें ताकि पूरा पुण्य मिले हमें?
देखिए, अमावस्या की रात अपने घर की छत पर एक दिया जरूर जलाना चाहिए। अमावस्या की रात तुलसी के पौधे के सामने भी एक दिया जलाना चाहिए। आपके घर में अगर एक्वेरियम है वो मछली वाला, तो मछलियों को आटे की गोलियां डालनी चाहिए। अमावस्या के दिन काली चींटियों को शक्कर डालना चाहिए। अमावस्या के दिन कुत्ते को तेल लगी रोटी खिलानी चाहिए। अमावस्या के दिन कौए को भी तेल लगी रोटी खिलानी चाहिए। किसी भूखे व्यक्ति को भोजन कराने से बहुत पुण्य मिलता है। संध्या के समय अपने घर की उत्तर पूर्व दिशा में एक दिया जरूर जलाना चाहिए, इससे घर से दरिद्रता दूर होगी। जो लोग अमावस्या का व्रत नहीं रख सकते हैं वो अमावस्या पर दान, पुण्य, पूजा पाठ जरूर करें। अमावस्या तिथि में किसी नए कार्य का प्रारंभ बिल्कुल नहीं करना चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।
आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि की, कैसा रहेगा आज का आपका पूरा दिन जानते हैं।
देखिए, वृश्चिक राशि के जातकों को बताना चाहूंगा कि आपके सुख भाव में शनिदेव विराजमान है चतुर्थ भाव में, और आपके संतान भाव में मंगल बुध राहु की स्थिति है। आपके रोग स्थान में सूर्य शुक्र चंद्रमा की स्थिति है। आज आप चाहें या न चाहें खर्चा होगा, बजट बिगड़ेगा, क्योंकि ऐसी परिस्थिति का निर्माण होगा। जहां तक आपके कामकाज की बात है तो उसके बारे में आप जान लीजिए, सहयोगियों के साथ मनमुटाव हो सकता है और समय पर काम पूरा नहीं हो सकता है। अपने वाणी पर नियंत्रण रखें, अप्रिय घटना हो सकती है। शरीर में दर्द, आंखों में तकलीफ और थकान महसूस होगी। हर तरफ से सतर्क और सावधान रहना होगा। आज शिवलिंग पर जल अर्पित करना होगा। शुभ अंक आपके लिए पांच है, शुभ रंग आपके लिए भूरा है। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए अब बात करते हैं धनु राशि की। क्या कहता है धनु राशि का राशिफल, कैसा रहेगा पूरा दिन आज आपका, जान लेते हैं।
भाई, आपका राशि स्वामी बृहस्पति अभी समय वृषभ राशि में है। अगर ऐसे में देखा जाए तो बृहस्पति का वृषभ राशि में जाना मतलब आपके छठे भाव में जाना आपके बैंक बैलेंस को बढ़ा सकता है। कई अवसर प्राप्त होंगे, तरक्की मिलने के योग हैं। परिवार में कोई महत्वपूर्ण कार्य पूरा होगा, मन प्रसन्न रहेगा, सेहत का साथ मिलेगा। आंख बंद करके हर किसी पर भरोसा बिल्कुल मत करिएगा। हनुमान चालीसा का पाठ करिएगा। शुभ अंक आपके लिए चार है, शुभ रंग आपके लिए आसमानी है। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए अब जानते हैं मकर राशि का राशिफल कैसा रहेगा आपका दिन, भाग्य आपका कितना साथ देगा, जानते हैं।
मकर राशि का स्वामी इस समय शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में द्वितीय भाव में विराजमान है और तृतीय भाव में मंगल राहु बुध की स्थिति है। चतुर्थ भाव में सूर्य सूर्य शुक्र और चंद्रमा की स्थिति है। तो कहना मैं ये चाहता हूं, जहां से आपको पैसे मिलने की उम्मीद है वहीं पर विलंब हो सकता है, इसलिए पूरा पेशेंस बना के रखिएगा। कार्यभार आपके ऊपर बढ़ेगा, यात्रा भी करनी पड़ सकती है। रिश्तों में खुद को ऊपर ना रखें, दूसरों की भावनाओं का आदर करें। तनाव के कारण शरीर में दर्द रहेगा। अहंकार और गलत फैसलों से आपको बचना चाहिए। महामृत्युंजय मंत्र का जप करना चाहिए। शुभ अंक आपके लिए छह है, शुभ रंग आपके लिए गुलाबी है। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब बारी आती है कुंभ राशि की। चलिए जानते हैं आज आपका भाग्य कितना स्ट्रांग है।
देखिए, यद्यप शनि देव की स्थिति बहुत अच्छी है, लेकिन द्वितीय भाव में राहु, मंगल और बुध की जो स्थिति है वो सुख सुविधाओं पर आपके खर्च को बढ़ा सकता है। ऐसा नहीं कि धन लाभ नहीं होगा, धन लाभ भी होगा, लेकिन खर्च भी बढ़ेगा। और अच्छी बात यह है कि आज आपके काम की प्रशंसा होगी, कार्य क्षेत्र में आपकी स्थिति मजबूत होगी, अपनों के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा, ऊर्जा और आत्मविश्वास से आप भरपूर रहेंगे। किसी को ठीक से जाने बगैर आपको भरोसा नहीं करना चाहिए। किसी बीमार व्यक्ति का इलाज कराना चाहिए, सहयोग करना चाहिए। शुभ अंक आपके लिए 8 है, शुभ रंग आपके लिए हरा है। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब बात कर लेते हैं मीन राशि की। चलिए जानते हैं आज आपका दिन कैसा रहने वाला है।
देखिए, मीन राशि के जातकों को बताना चाहूंगा कि आपके राशि में मंगल, राहु और बुध की स्थिति है। बुध नीच राशि पे है, तो ऐसे में परिवार पर खर्च बढ़ेगा और पैसों के लेन देन में भी आपको सतर्कता बरतनी चाहिए। उच्च अधिकारी आपके काम की तारीफ करेंगे, काम भी पूरा होगा। रिश्तेदारों के साथ वाद विवाद से आपको बचना चाहिए। आज सेहत का पूरा साथ मिलेगा। सच्चाई से मुंह ना मोड़ें, भ्रम में ना रहें। मटके में पानी भरकर प्यासे लोगों के लिए रखें। शुभ अंक आपके लिए 3 है, शुभ रंग आपके लिए भूरा है। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब बारी है हमारी कुंडली विजेता की। पुणे महाराष्ट्र की रहने वाली हैं गौरी कल्याण, जिन्होंने ईमेल के जरिए अपने भविष्य के बारे में जानना चाहा है। चलिए पंडित जी से उनके बारे में जानते हैं। उम्मीद करते हैं कि गौरी कल्याण इस वक्त हमारे साथ, अ, कालचक्र को देख रही होंगी और पंडित जी को सुनेंगी। पंडित जी, मैंने डिटेल ऑलरेडी लिखवा दी है। दो सवाल हैं इनके छोटे-छोटे। एक तो विवाह के लिए रिश्ते नहीं आ रहे हैं, कब तक विवाह होगा, और दूसरा नौकरी अच्छी कब होगी, कोई उपाय बताएं।
देखो, गौरी कल्याण का जन्म 11 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को 2 बजे दिन में पुणे महाराष्ट्र में हुआ। इनका जन्म वृश्चिक लग्न में हुआ है और इनका जन्म कुंभ राशि में हुआ है। धनिष्ठा नक्षत्र के तीसरे चरण में इनका जन्म हुआ है। इनके जन्म कुंडली में विवाह का भाव, विवाह भाव का स्वामी और विवाह का कारक ग्रह शुक्र भाग्य स्थान में सूर्य के साथ स्थित है और अस्त है। जब तक शुक्र की शांति नहीं होगी तब तक विवाह नहीं होगा, चाहे आप 29 साल की हो गई हैं और चाहे 33 साल की हो जाए। शुक्र के वैदिक मंत्र का 72,000 बार मंत्र जप 18 ब्राह्मणों द्वारा एक दिन में शुक्रवार को कराना चाहिए। हवन तर्पण मार्जन ब्राह्मण भोजन कराना चाहिए। या ओम सुंग शुक्राय नमः इस मंत्र का स्वयं 10 माला जप आपको 144 दिन करना चाहिए।
और दोपहर में दही खाने का प्रयास करना चाहिए, तब इससे आपके विवाह का योग बनेगा। जहां तक नौकरी का प्रश्न है तो उसके बारे में बताऊं कि आपके आजीविका भाव का स्वामी सूर्य है, जो नवम भाव में स्थित है, बृहस्पति से उसकी दृष्टि मिल रही है। अभी गुरु में शुक्र का अंतर चल रहा है। अगर आप नित्य प्रातः सूर्य को जल देना शुरू कर दें और रविवार के दिन नमक खाना छोड़ दें तो ज्यादा से ज्यादा 40 से 60 दिनों के अंदर आपके योग्य नौकरी मिल जाएगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। जय मां विंध्यवासिनी।
और एक दिल्ली से कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत बहुत स्वागत है आपका कालचक्र में। पहले अपना नाम बताएं और फिर पंडित जी से सवाल करें।
हेलो, राधे राधे पंडित जी, मेरा नाम रचना है, मैं दिल्ली से बात कर रही हूँ।
हाँ बोलिए। श्री राधे।
मेरी जन्म तिथि 10 फरवरी 2003 है और शाम के साढ़े चार बजे, दिन सोमवार।
हम्म
मुझे अपने भविष्य के बारे में जानना है कि मेरी सरकारी नौकरी लगेगी या नहीं, आगे मेरा भविष्य कैसा रहेगा।
जी।
और मेरा एक और सवाल है कि मेरे घर में स्वामी जी का पेड़ है, वो बहुत बड़ा हो गया है, तो हम उसका क्या करें? मतलब कैसे?
किस चीज का पेड़ है?
स्वामी जी का।
किस चीज का कह रही है?
स्वामी जी का पेड़।
हाँ जी, हाँ जी।
ये स्वामी जी का पेड़ क्या होता है?
वो शनि ग्रह के लिए लगाया जाता है ना घर में।
समी का पेड़ होगा।
हाँ जी, हाँ जी, वही।
समी का पेड़ होगा, स्वामी जी का नहीं, समी का पेड़ होगा। देखो, पहले तो मैं एक बात बताना चाहूंगा कि तुम्हारे मतलब आज आजीविका भाव का जो तुमने प्रश्न किया है उसके आधार पे यही कह सकता हूं कि अभी तुम 21 साल की हो, खूब तैयारी करो तो 26वें साल में सरकारी नौकरी मिल जाएगी। खूब मेहनत करनी पड़ेगी। अब ये नहीं पंडित जी ने बता दिया तो अब नौकरी मिल ही जाएगी घर बैठे बैठाए, नहीं, उसके लिए आपको खूब कमर कस के मेहनत करनी पड़ेगी। मेहनत के बाद आपको सफलता मिलेगी। और दूसरी बात यह है कि अगर वो पेड़ बड़ा हो गया है तो उसे किसी पार्क में या किसी सार्वजनिक स्थान पर ऐसे जगह लगा दें जिससे उसको लोग नुकसान न पहुंचाएं, और उसको अगर आप लगा देंगी तो निश्चित रूप से आपको पुण्य की प्राप्ति होगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। जय मां विंध्यवासिनी।
आइए अपने स्पेशल सेगमेंट की शुरुआत करते हैं। तो पंडित जी, आज जो स्पेशल सेगमेंट है इसमें आप दर्शकों को क्या बताना चाहेंगे?
देखो, माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए माँ लक्ष्मी की पूजा के साथ साथ 11 कौड़ियों की भी पूजा करें। पूजा के बाद 11 कौड़ियों को पीले रंग के कपड़े में बांधकर अपने धन रखने के स्थान में स्थापित कर दें।
घर में सुख समृद्धि लाने के लिए मुख्य द्वार पर 11 कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर ऐसा लटकाएं कि वो दिखाई न पड़े। अपने घर को नकारात्मक ऊर्जा और बुरी नज़र से बचाने के लिए अपने घर की खिड़कियों पर भी कौड़ियां टांगी जा सकती हैं। बार बार धनहानि हो रही है और आपके घर में चोरी की घटनाएं बढ़ रही हैं तो लाल कपड़े में दो कौड़ियां बांधकर शुक्रवार को तिजोरी में रखने से राहत मिलती है। एक बात इतना ध्यान रखिए, अगर गरीबी ने आपको बहुत सताया है और कोई काम बन नहीं रहा है, पुरुष वर्ग जहां भी हाथ मार रहा है वहीं असफलता मिल रही है और घर के गुजारे के लिए भी कभी-कभी दिमाग में तनाव आ जाता है, तो आप विश्वास करो, दया की धाम परम परम करुणामयी मां महालक्ष्मी है। आप इनके श्री चरणों में लग जाइए और श्री सुक्तम कनक धारा स्त्रोत का भाव विभोर होकर के रोज सुबह शाम पाठ करना शुरू कर दीजिए और मां लक्ष्मी के स्वरूप को अपने हृदय में ध्यान करना शुरू कर दीजिए। जो कुंवारी कन्याएं श्री सुक्तम और कनक धारा स्त्रोत का सुबह शाम पाठ कर देती हैं, उनके परिवार में उनके माता पिता का दरिद्र जल करके राख हो जाता है। जो सुहागन महिलाएं नित्य श्री सुक्तम और कनक धारा का पाठ कर देती हैं, उनके पति का यश और शौर्य पूरे त्रिलोकी में जाना जाता है। और जो पुरुष श्री सुक्तम और कनक धारा स्त्रोत का पाठ करते हैं, उनकी यश कीर्ति का पताका दिग दिगंत में लहराता है। इसलिए महालक्ष्मी को हृदय में धारण करके और श्री सुक्तम और कनक धारा स्त्रोत का नित्य पाठ करने से दरिद्रता से संपूर्ण छुटकारा मिल जाता है। जय मां विंध्यवासिनी।
पंडित जी, अमावस्या को लेकर जो डर था, मिथ थे, वो आपने दूर किए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
और इसी के साथ उम्मीद करते हैं कि आपको आज का हमारा विषय बहुत पसंद आया होगा। कल फिर एक नए विषय और आपकी परेशानियों को दूर करने के लिए ढेरों उपाय लेकर आएंगे हम Pandit suresh Pandey जी के साथ। तब तक के लिए कालचक्र की टीम को दीजिए इजाजत और देश और दुनिया की खबरों के लिए आप देखते रहिए News24। नमस्कार।